मंदिर में अगर दिया लगाने जा रहे हो बाती लगाई है आपने मंदिर के अंदर तो कुछ दिर बेठी है कुछ दिर इस्मरन करें हमारे यहां तो यहां तक कहा गया है कि किसी मुर्दे को अगर जलाया भी जाता है तो कपाल किरिया तक रुकना पड़ता है कि थोड़ा रुकिये कोई पीछे से आकर कुछ करना जा दीप जलाए थोड़ी दिर रुकिये और दीप का भी निया में मारा दीप का भी निया में दीए में जो फूल बत्ती लगती है गोल बत्ती लगती है गोल वाली यह बत्ती हमेसा कोई विश्णु बगवान की पूजन कर रहे हो शिवजी की पूजन कर रहे हो कोई अन्य देवता का अगर आप इसमरन कर रहे हो तो गोलबत्ती लगाई जाती बगवान के मंदर में पूजन कर रहे हो तो गोलबत्ती लगाई जाती बगवान के मंदर में पूजन कर रहे हो तो गोलबत्ती लगाई परिंडे के पास में जल के पात्र के पास में कोई भी अगर दिया लगाएंगे तो मां गोल बत्ती रखकर लगाएंगे तो घर में लच्मी नहीं टिकेगी कई लोग करते हैं कि परिंडे के पास मटके के पास में पानी के श्त्रोत के पास में जहां जल भरते हैं हंडा रखते हैं तंकी रखते हैं वहाँ पर मटके के पास बत्ती लगाओ दिया लगाओ पितर संत रहेंगे तो पित्रों को संतकरो मना नहीं है पर दिया लगाने का निया में कि पित्रों को अगर आप दिया लगा रही हो मटके के पास, परिंडे के पास या अमावस्या के दिन पित्रों के लिए अगर दीप लगा रही हो तो गोल बत्ती अगर लगाओगी तो कारे कभी सफल नहीं होगा धन आएगा जाएगा ठीकेगा नहीं इसलिए पित्रों के लिए अगर दिया लगाना है उर्वजों के लिए दिया लगाना है पित्रों के लिए अगर दीप लगाना है तो लंबी बत्ती लगाईए मारत लंबी बत्ती का प्रमान हमरे यहां सास्तर करता गोल बत्ती का और सुन्दर चरित्र कहा यदी आपके जीवन में बहुत जादा लच्छमी से तकलीप है कश्ट बहुत जादा है या इसलिए सायद कहा जाता है कि भगवान को सर्वस्रेष्ट कौन सा चंदन अच्छा लगता है आपको पहले भी कथा में का आगरा की कथा अगर किसने सुनी होगी तो उसमें बढ़नन किया भगवान को सर्वस्रेष्ट चंदन कौन सा भगवान को सर्वस्रेष्ट चंदन कौन स प्रिय है, वो कौन सा चंदन है जो भगवान विश्नु को लगाएं, राम को लगाएं, कृष्ण को लगाएं, वो कौन सा चंदन है जो श्री हरी को लगाया जाएं, तो जीते जी, भगवान विश्नु एक बार गले लगाते हैं, उसको कते हरी चंदन, कौन सा चंदन है, हरी हरी चंदन बजार में नहीं मिलेगा हरी चंदन आपको बनाना पड़ेगा काईसे बनाना है तुलसी जब सूख जाए उसकी जड़ को निकाल लिया जाए वो जड़ को पानी में धो लिया जाए धोने के बाद उसको सिल्वटे पर पत्थर पर घिसा जाए एक बिंदी अपने हिरदय पे लगा लेते हैं जीते जी भगवान एक बार उसको गले लगाते ही है हरी चंदन प्रियतार जैसे शिव महा पुरान में रुद्र चंदन का भाव है शिव महा पुरान में रुद्र चंदन का प्रमान दिया जाता है आगर आपने लिंग पुरान पड़ी हो तो उसका पांचमा इसकंदा बश्य पड़ियेगा मारत और शिव महापुरान अगर पड़ रहे हो तो उसका कुमार एक खंड पड़ियेगा जिसमें रुद्रचंदन का प्रमाने रुद्रचंदन कैसा रुद्रचंदन का प्रमाने कै चंदन घिसकर पीला चंदन घिसकर उस चंदन को तीन मुखी रुद्राक्षे पर लपेट लिया जाता तीन मुखी रुद्राक्षे पर उस चंदन को लपेटा जाता लपेट होगे उसके बाद उसको इसको गोल करोगे तो एकदम चिकना हो जाए एकदम चिकना ठीक है एकदम कि यो सब फल्दाई होती है अगर आप पंचांग में देखेंगे तो शिवरात्री लिखी हुए आती है हर महिने पर किसी भी महिने की शिवरात्री पर रुत्र चन्दन आर्थात जो चन्दन का आपने तीन मुखी रुद्राक्चा में लेपन करा है उसका गोला बनाया है अच्छा मोटा मोटा कर लेंका अच्छा बड़िया पूरा लपेटकर उसको शंकर के शिवलिंग पर लिजा कर रख दीजिए और फिर धीरे धीरे शंकर भगवान क जल अभिशेक करना प्रारम कर दीजिए वो चंदन पूरा धीरे-धीरे शंकर के शिविलिंग पर डलना चाहिए शंकर के मूल मंत्र श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाब करिए यह कहलाता है रुद्र चंदन इस चंदन के अभिशेक से महराज जो काम नहीं होता आप करकर उस कारे को प्राप्ट कर सकते हो सिद्ध कर सकते हो रुद्र चंदन हरी चंदन रुद्र चंदन यह वो चंदन है जो जीवन का सुक प्रदान करने वाल है अर्टत्व देने, मंगल है, राहू है, केतु है, दशा बिकार चल रही है, लच्छमी नहीं आ रही, कष्ट बहुत है, फेक्रियां नहीं चल रही, कहीं मत जाओ, मेरे शिव किशरण में जाकर, एक बार शिव महा पुरान को पूरी सुनो, शास्त्र के हटकर कुछ नहीं बोल है, इसकंद पुरान में, विश्णु पुरान में, नरवदा पुरान में, लिंग पुरान में, शिव महा पुरान में, भविश्व पुरान में, जितनी जितनी बातें लिखी होती है, उसको छाट-छाट कर लेकर आते हैं, आपको बता देते हैं, कि आप ये कर लो, उससे फ मरन और परन वो देगा, सुक वो देगा, सम्रध्धी वो देगा, जिसके घर में बहु रिद्धि सिद्धी हो, जिसके घर में अमोद और प्रमोद पोते हो, जिसके घर में शुब और लाब दरवाजे पर बेटे बनकर विराजमान होते हो, जिसके घर में स्वयम अखंड सोबहा के देने वाली पारवती हो जिसके घर में लच्मी देने वाली लच्मी पेल पत्र के पेड़ के नीचे जाड़ू लगाती हो जो स्वयम सरसती को स्वरप्रदान करता है वो शंकर है जब सब कुछ उसके पास में है कुबेर का खजाना वो वो शंकर, वो तरकाल दरशी, वो केलाशी, वो अविनाशी, सुख देगा, आनन देगा, पाने का तरीका केवल उसको रिजहाओ, जो मंदिर आप से दूर हो, जिस मंदिर में कोई नहीं जाता है, जिस मंदिर में कोई दिया तक नहीं लगाता है, उस मंदिर में तुम जाओ, और उस मंदिर में एक दिन जाकर प्रकाश करकर आना, एक बार दिया जला कर आना, मंदिर की सफाई करी आना, संकर जी पे जल चड़ा कर, उनको इसनान करा कर, कोई पत्ती पेड़ पोधे की पास में हो तोड़ के चड़ाया आना, दो चार बार करकर देखना कितना चांती, कितना धीरज, कितना आनंद, कितनी समर्धी, कितनी लच्छमी मिलती है तुम करोगे तुमारा पेट भराएगा, हम करेंगे हमारा पेट भराएगा स्वयम करिए ब्रह्म लोक के देवता ब्रह्मा है बेकुंत के देवता भगवान विश्णु है और मर्तिव लोक का अगर कोई देव है तो वो महा देव है केवल शंकर केवल श्युव मर्तिव लोक का दे अब एक विचार करो तुम्हारे घर में अगर थोड़ी सी तकलीफ आई तो सबसे पहले अमेरिका में लड़का रेरा वो आएगा क्या उना में बच्चे रेरा है वो आएंगे क्या इन दोर में बेटी रेरा ही वो आएगी क्या ओजेन में कोई रेरा है वो आएगा क्या सबसे पहले वो आएगा जो तुमारे घर के पास होगा या घर के तरीब में होगा बिल्कुल लगा हुआ होगा या घन में होगा अब आप कहा रहते हो जितने लोग कथा सुन रहे हैं सही बताना कहा रहते हो परत्वी पर मरत्यू लोक में रहते हो और कुकार किसको रहे हो ब्रह्म लोक में पुकार किसको रहे हो बेकुंठ लोक में पुकार किसको रहे हो इंद्र लोक में और जो घर के घर में रह रहा है जो तुमारे पास में रहा है जो मृत्यू लोक में रह रहा है उसको तो बुलाई दे रहा है कई लोग करते हैं कई लोगों की आदाते पडोसन को तो खुब चाही पिलाएंगे पडोसन की काकी के तो